Hello everyone, welcome to IFAS. तो आज के सेशन में हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आप CCMN के थ्रू काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते हो या एनआईटी में एडमिशन लेने चाहते हो तो उस वक्त आप लोगों को जब आप सीट एक्सेप्ट कर लेंगे, जब आप CCMN के थ्रू अप्लाई करेंगे और सीट एक्सेप्ट कर लेंगे तो उस वक्त आपको ऑनलाइन कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे या कौन कौन से डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ सकती है। हो सकता है कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट होंगे जिसे बनाने के लिए थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो आप सभी अगर इस वीडियो को अभी से देख लेंगे तो आपको पता होगा कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और समय रहते आप उन सारे डॉक्यूमेंट को वहां पर प्रोवाइड कर सकते हैं और अपलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और देखते हैं कि अगर आपने सीट एक्सेप्ट कर लिया CCMN के काउंसलिंग के थ्रू तो उसके बाद आपको सबसे पहले कौन कौन से डॉक्यूमेंट ऑनलाइन अपलोड करने होंगे लॉगिन करके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देख लेते हैं, सबसे पहले आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना पड़ेगा डेट ऑफ बर्थ के रिगार्डिंग, ठीक है। तो डेट ऑफ बर्थ के लिए हो सकता है कि वो आपका टेंथ का मार्कशीट हो, या अगर मान लीजिए आपके मार्कशीट में डेट ऑफ बर्थ अवेलेबल नहीं है तो उस केस में आप कुछ गवर्नमेंट इशू किया, जैसे कि आपका हो सकता है आधार कार्ड हो सकता है या वोटिंग आईडी हो सकता है, तो इस तरह गवर्नमेंट द्वारा इशू किए गए कोई भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपकी बात करें कि डेट ऑफ बर्थ के बाद आपको क्या अपलोड करना होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक आपको आईडी प्रूफ अपलोड करना होगा जो इंडियन गवर्नमेंट ने बनाया, चाहे हो सकता है वोटर आईडी हो या पैन कार्ड हो, तो इस तरह का एक आईडी आपको अपलोड करना होगा। उसके साथ साथ आपको ट्वेल्थ का मार्कशीट भी यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो एक बार ध्यान में रखिए, ये सारे ओरिजिनल कॉपी आपको अपलोड करने होंगे ट्वेल्थ का मार्कशीट। उसके बाद यहाँ पर जो आपने डिग्री या बीएससी का है, जो एग्जाम आपने क्वालिफाई किया उसके जो भी ग्रेड मिले हैं या मार्कशीट है उसे आपको अपलोड करना होगा। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको जो आपकी बीएससी की डिग्री या ग्रेजुएशन की डिग्री है तो उसके सर्टिफिकेट अपलोड करने होंगे, या अगर सर्टिफिकेट नहीं मिला है तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट, ये सारी चीज़ें आपको अपलोड करना। बट ध्यान रहे आपको उसी फॉर्मेट में अपलोड करना है जो CCMN के वेबसाइट पर दिया गया कि भाई इस फॉर्मेट में आपको चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सबसे और ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ अगर मैं बात कर लूँ, इस साल जैम में आपको कितने मार्क्स मिले हैं उस मार्क को या कह सकते हैं स्कोर कार्ड को भी आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। सो नेक्स्ट नंबर आता है और सबसे इंपॉर्टेंट, यहाँ पर बहुत लोगों को इशू होता है कैटेगरी सर्टिफिकेट। अगर आपने अभी तक कैटेगरी सर्टिफिकेट नहीं बनाया है तो बनवा लीजिए। तो आप लोग चाहे मान लीजिए S C, S T, O B C, non creamy layer या EWS से हैं तो आपको इसके सर्टिफिकेट भी अपलोड करने होंगे। अगर आप EWS से हैं या आप OBC non creamy layer से हैं तो आप लोग ध्यान में रखें आपका जो सर्टिफिकेट हो अगर अभी नहीं बनाया तो फटाफट उसे बनवा लीजिए, क्योंकि लास्ट टाइम जो एग्जाम हुआ था तो उन्होंने मांगा था कि जो आपका सर्टिफिकेट हो या तो 1 अप्रैल या उसके बाद इशू किया जाए। तो अगर आपने अभी तक EWS या OBC non creamy layer का सर्टिफिकेट नहीं बनाया तो आप बनवा लीजिए, एक हफ्ते 10 दिन में बन जाता है, ताकि आपके पास सारे डॉक्यूमेंट रेडी रहे और जब भी काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के बाद आप कोई सीट एक्सेप्ट कर रहे हो तो उस वक्त तुरंत आप इन डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दें। आई थिंक इस वीडियो में आपको समझ में आ गया होगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। अगर फिर भी कुछ डाउट रहता है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much.